हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपके अपने YouTube channel natural home beauty में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ Rakshabandhan makeup look. तो ये पिंक ग्लैम मेकअप भी है। तो फ्रेंड्स, किस तरह मैंने इस मेकअप को किया है तो वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स। अगर आपने वीडियो को ओपन किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चार से पाँच मिनट वीडियो को वॉच करके फिर ही जाइएगा, नहीं तो वीडियो की रेटिंग गिर जाती है फ्रेंड्स। प्लीज़ फ्रेंड्स support kijiega. और ये makeup look क्रिएट करने के लिए हमने किस तरह मेकअप किया है तो फ्रेंड्स बने रहिएगा वीडियो में। अगर जेंट्स लोग हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ अपने फ्रेंड या अपने घर के रिलेटिव के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं लगा रही हूँ टोनर। तो ये कोई मेकअप नहीं है, स्किन केयर रूटीन है फ्रेंड्स। तो जो है स्किन केयर करना ज़रूरी है मेकअप करने से पहले। तो यहाँ पर आप रोज़ वाटर भी अप्लाई कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि कोई ब्रांडेड टोनर ही हो। तो फ्रेंड्स रोज़ वाटर भी काफ़ी अच्छा होता है, आपकी स्किन में जाकर डीपली आपको प्रोटेक्ट करेगा आपकी स्किन को। उसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ विटामिन ई का सीरम। तो आप भी जो है यहाँ पर कोई सीरम अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो अगर नहीं है सीरम तो कोई बात नहीं, स्किप कर सकते हो फ्रेंड्स, लेकिन टोनर ज़रूर अप्लाई करें और इसके बाद मॉइस्चराइजर अप्लाई करें। तो फ्रेंड्स ये जो है काफ़ी अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया। अब उसके बाद मैं लगा रही हूँ पपाया का जेल फ्रेंड्स। तो पपाया का जेल जो है ये गुड वाइब्स का है फ्रेंड्स। यहाँ पर आप कोई मॉइस्चराइजर क्रीम भी लगा सकते हो, तो ज़रूरी नहीं है जेल लगाओ। तो फ्रेंड्स उसके बाद इसे इसको भी अप्लाई कर लेते हैं। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि मैंने इस मेकअप को करने में ब्यूटी ब्लेंडर या ब्रश का यूज बिल्कुल भी नहीं किया है। तो अब मैं ले रही हूँ प्राइमर। तो ये प्राइमर है इनसाइड का, इसे लगाने पर चेहरा जो है काफ़ी ग्लोइंग होगा मेकअप करने के बाद, और ये आपका मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिक रहेगा। तो प्राइमर लगाना काफ़ी ज़रूरी होगा फ्रेंड्स। और आपका जो ऊपर अगर आप फाउंडेशन या सीसी क्रीम कुछ भी लगाते हो तो आसानी से ब्लेंड भी हो जाता है। प्राइमर बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैं ली हूँ सीसी क्रीम लक्ष्मी का, तो आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं लक्ष्मी का सीसी क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। मैं यहाँ पर फाउंडेशन या कंसीलर का यूज नहीं कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स कि कंसीलर और फाउंडेशन का ही यूज करो, आप इससे भी मेकअप कर सकते हो। सीसी क्रीम भी काफ़ी अच्छा कवरेज देता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही कम क्वांटिटी में लिया था, लेकिन आप देखिएगा बहुत ही अच्छा कवरेज मिलेगा। तो फ्रेंड्स इस तरह आप भी जो है सीसी क्रीम या बीबी क्रीम से भी मेकअप कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि फ्रेंड्स आप इसे रक्षाबंधन में ही करो, आपको कोई भी पार्टी फंक्शन या आप ड्रेस पर मेकअप करना चाहती हो तो इस तरह आप मेकअप कर सकते हो। बहुत ही ग्लोइंग और लॉन्ग लास्टिंग मेकअप हुआ था फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो कि मैंने हाथों से ही ब्लेंड किया है, तो थोड़ा सा मैंने स्किप कर दिया था। और फ्रेंड्स इस वीडियो को जितना आप देख रहे हो बस उतना ही टाइम लगा था मेकअप करने में। तो कम से कम पाँच मिनट लगा था ज्वेलरी वगैरह पहनने में, दो मिनट एक्स्ट्रा हो गया था। तो फ्रेंड्स इस तरह मेकअप आप करेंगे तो बहुत ही कम टाइम में एक अच्छा सा makeup look आप क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ आई पेंसिल है फ्रेंड्स आईब्रो को फील करने के लिए। तो जो है आईब्रो को फील कर लेती हूँ, उसके बाद जो है इसे ब्रश से कम कर लेती हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा है वो निकल जाए। बहुत ज़्यादा डार्क रहने पर फ्रेंड्स बिल्कुल भी नेचुरल नहीं लगता है और बहुत ही अजीब सा लगता है, इसलिए हल्का पेंसिल ही चलाएं। और उसके बाद फ्रेंड्स ये जो है मैं आईब्रो को फिल कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पर मैं अब कर रही हूँ आई शेडो का मेकअप। तो फ्रेंड्स आई शेडो का जो पैलेट है वो मार्स का है, तो मैं दिखा नहीं पाई फ्रेंड्स। तो वहाँ से मैंने पिंक कलर का आई शेडो लिया है और दोनों आईज पर अप्लाई कर ले रही हूँ। बहुत ही हल्का सा आई शेडो मैं अप्लाई करूँगी, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं। और इसमें जो है थोड़ा सा मैं अप्लाई करूँगी गोल्ड का आई शेडो ताकि आई लाइट भी हो और हाईलाइट के साथ अच्छा भी लगे। तो फ्रेंड्स उसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ आई लाइनर। तो आई लाइनर जो है फ्रेंड्स उसके बाद मैं इसे स्किप करके पूरा फुल मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो आई लाइनर हमारा लग के कंप्लीट हो गया है आईलाइनर। और अब मैं यहाँ पर काजल लगाऊंगी फ्रेंड्स। तो काजल जो है मेरा लॉन्ग लास्टिक है, काफ़ी टाइम तक चलने वाला लक्ष्मी का काजल है। तो आप भी जो है आई लाइनर के बाद काजल अप्लाई करें। तो ये रहा आइस मेकअप फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल सा और पिंक मेकअप मैंने किया है। तो उसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कम्पैक्ट पाउडर। तो फ्रेंड्स कम्पैक्ट पाउडर लगाकर आप अपने मेकअप को अच्छे से सेट कर लीजिए। तो ये makeup look लगभग कंप्लीट हो गया है। बस आई बस केवल ये लिप कलर बचा है फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पर लिप लाइनर लगा रही हूँ। अगर आपके लिप्स मोटे हों तो आप लिप लाइनर बिल्कुल भी ना लगाएं, क्योंकि लिप लाइनर लगाने से लिप्स और भी उभरे उभरे दिखने लगते हैं। तो फ्रेंड्स अगर पतले होठ हैं तो आप ज़रूर लिप लाइनर का यूज करें। तो उसके बाद मैंने शेप देने के बाद ये लगा लिया है पिंक कलर का लिप कलर। तो ये जो है बिल्कुल हल्का सा मैं लगाऊंगी और फिंगर से मैं इसे अप्लाई कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग को कैसी लगी वीडियो आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और वीडियो थोड़ा भी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। फर्स्ट बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।
तो ये मेरा makeup look लगभग कंप्लीट हो गया, लगभग क्या कंप्लीट ही हो गया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैं पहन ले रही हूँ ज्वेलरी, और अगर आपको बिंदी लगाना पसंद है तो लगाइए, वरना नहीं लगाइए। तो यहाँ पर मैंने बस केवल मंगलसूत्र, बिंदी और इयरिंग मैं पहन रही हूँ, बाकी की जो है बहुत ज़्यादा हैवी ज्वेलरी का यूज नहीं कर रही हूँ। तो इस तरह हमने बनाया है अपना हेयर स्टाइल, आपको जैसा पसंद हो आप उस तरह हेयर स्टाइल बना सकते हो। तो इयरिंग पहनकर ये मेरा लुक कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और फ्रेंड्स किसी भी टॉपिक पर अगर वीडियो चाहिए तो वो भी बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई ब्यूटी टिप्स के साथ। Bye, take care, see you friends, अपना ख्याल रखिए।